खम्बा घनी MharoRajasthan परिवार पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। टेन थाउजेंड MCQ स्टार्ट करने लगे हैं। आज एक छोटा सा कोट है, अच्छा लगा तो इसको करते हैं। मैं खुद से नहीं हारा तो इस दुनिया की क्या औकात है जो मुझे हरा पाए। ठीक है, तो तब तक हार नहीं होती जब तक हम हार अपनी खुद स्वीकार नहीं करते। सब कुछ हमारे अंदर है, सारी पावर सारी एनर्जी आपके अंदर है, जिसको जितना यूज़ करोगे उतना ही हमारे रिजल्ट्स अच्छे आएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। मैं डॉक्टर तरुणा वत्स Unacademy प्लस पे लाइव क्लासेस लेती हूँ। मेरे कोर्सेज की लिस्ट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए MRP10 कोड लगाइएगा, जैसे ही लगाओगे दस परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। साथ में फ्री क्लासेस देखने के लिए भी बच्चे MRP10 कोड ही लगाना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड कीजिए, RPSC कैटेगरी में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करो, दो साल का सब्सक्रिप्शन ले। RAS वाले बच्चे, RAS वाले बच्चे कितने साल का सब्सक्रिप्शन लेंगे? दो साल का सब्सक्रिप्शन लोगे तो बहुत सही आपकी तैयारी होगी। RPSC पेपर पोस्टपोन करती रहती है। MRP10 कोड लगाना बच्चे, यहाँ पे RAS क्रैकर मुश्किल हो जाएगा, स्पेलिंग मिस्टेक कर दोगे। ठीक है, तो MRP10 सिंपल कोड लगाइएगा। बाकी बच्चे एक साल का प्लान भी चूज कर सकते हो, आपकी मर्जी है। Facebook, Telegram page RAS cracker जुड़ जाओ। Current Affairs की, इंग्लिश की सारी पीडीएफ यहाँ पे देती हूँ। ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, कोई बात पूछनी हो तो पूछ सकते हो। तो आज की क्लास का टॉपिक क्या है? राजस्थान का एकीकरण। उसके ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट MCQs करने वाले हैं, कुछ आज करेंगे, कुछ मंडे को करेंगे और फिर एक नया टॉपिक करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. ठीक है, मत्स्य संघ का उद्घाटन किसने किया? शोभाराम कुमावत जी ने, एनवी गाडगिल जी ने, उदयभान सिंह ने या फिर अर्जुन सिंह ने? तो इसका आंसर है मत्स्य संघ का जब उद्घाटन करते हो तो सबके मन कैसे हो जाते हैं? गदगद गदगद गद, खुश हो जाते हैं बिल्कुल। तो इसका उद्घाटन मत्स्य संघ का, बहुत सारी मछलियां हैं वो वाटर के अंदर, एक्वेरियम के अंदर, आप उनको देख के आपका मन कैसा हो रहा है? गदगद हो रहा है। तो उद्घाटन किसने किया? गदगद आएगा उनके नाम में, यानी कि गाडगिल, एन वी गाडगिल जी ने मत्स्य संघ का उद्घाटन किया है। ठीक है, ये पहली स्टेज है राजस्थान के एकीकरण की। कब शुरुआत होती है इसकी? अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। ठीक है बच्चे, चले ये है हमारे एन वी गाडगिल जी, नरहर विष्णु गाडगिल। ठीक है, नरहर विष्णु गाडगिल। उसके बाद है, जब इतने खुश हो रहे हैं, उद्घाटन शुद्घाटन हो रहा है, तो ढोल नगाड़े तो बजेंगे ना। ठीक है, ढोल नगाड़े तो बजेंगे। तो मत्स्य संघ के राज प्रमुख कौन बने? धौलपुर के राजा बने। कौन बने? मत्स्य संघ के राजपुर धौलपुर के राजा बने। और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन बने? जब इतना सब कुछ हो रहा है तो हमारे मत्स्य संघ की अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली की शोभा बढ़ रही है, तो प्रधानमंत्री वाली सीट पे जो विराजेगा उसकी शोभा तो बढ़ेगी। तो प्रधानमंत्री कौन बनते हैं? मत्स्य संघ के शोभा राम जी बनते हैं। ठीक है, इसकी राजधानी है अलवर। और मत्स्य संघ नाम किसने दिया है? मत्स्य संघ नाम दिया गया है के एम मुंशी जी द्वारा। मत्स्य मुंशी, ऐसे याद कर लीजिए। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड राजस्थान कब बना? संयुक्त राजस्थान, ठीक है। तो इन चारों में से डेट सेलेक्ट करनी है, सेलेक्ट कीजिएगा। तो इसका सही आंसर है बच्चों 18 अप्रैल 1948 को। कब बना? 18 अप्रैल 1948 को राजस्थान की फॉर्मेशन की तीसरी स्टेज में संयुक्त राजस्थान बनता है, ठीक है। ये पूरी डिटेल्स है, आपको ये पीडीएफ दे दूंगी तो वहां से देख लीजिएगा कि कौन सा राजस्थान कब बनता है, ठीक है बच्चे, पूरा डेट सहित है। यूनाइटेड राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन बनते हैं? संयुक्त राजस्थान के माणिक्यलाल वर्मा जी, भूपाल सिंह जी, पंडित हीरालाल शास्त्री जी या फिर मान सिंह जी। देखो बच्चे, संयुक्त राजस्थान की बात करें, यूनाइटेड राजस्थान में इसके अंदर क्या होता है, राजस्थान में किसको जोड़ा जाता है? उदयपुर जोड़ा जाता है तीसरे चरण में। जो दूसरे चरण में बनता है ना राजस्थान संघ, उसके अंदर उदयपुर जब जुड़ता है तो यूनाइटेड राजस्थान बनता है, ठीक है। तो जब राजा जो है, राजाओं के पास तो माणिक, हीरे, मोती सब रहते हैं, ठीक है, और माणिक जो होता है सबको संयुक्त करके भी रखता है, जोड़ के भी रखता है। तो इसके संयुक्त राजस्थान के प्रधानमंत्री के नाम में क्या आएगा? माणिक शब्द आएगा, हीरे वाला शब्द आएगा, रत्नों वाला शब्द आएगा, तो माणिक्य लाल वर्मा जी, ठीक है। कौन बनते हैं बच्चे? माणिक्य लाल वर्मा जी बनते हैं, ठीक है। संयुक्त राजस्थान तीसरा चरण 18 अप्रैल 1948 को। उद्घाटन कौन करते हैं इसका? खुद प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी करते हैं। राज्य प्रमुख कौन बनते हैं? अब उदयपुर जुड़ा है तो मेवाड़ के ही बनेंगे, सीधी सी बात है। मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी इसके राज्य प्रमुख बनते हैं। प्रधानमंत्री कर लिया, इसकी राजधानी उदयपुर होती है, ठीक है, क्लियर है। अभी तक वीडियो में मस्त वाला लाइक नहीं चिपकाया तो लाइक चिपका दो। यहाँ पर मैं आपको एक क्वेश्चन के साथ तीन चार क्वेश्चन साथ में रटवा रही हूँ, साथ में प्रिपेयर करा रही हूँ, ठीक है। तो ये हमारी एमसीक्यू सीरीज की खास बात है। उसके बाद है ग्रेटर राजस्थान, वृहद राजस्थान। राजस्थान के एकीकरण के चौथे चरण में जो है इसके राज्य प्रमुख कौन बनते हैं? सवाई मानसिंह बनते हैं, भूपाल सिंह बनते हैं, हीरालाल शास्त्री जी या सत्यनारायण राव बनते हैं। तो ग्रेटर राजस्थान में बच्चे जयपुर जोड़ा जाता है, ठीक है, जयपुर, जोधपुर, बड़े बड़े जो वो होते हैं, जैसलमेर, बीकानेर, ये सब जोड़े जाते हैं। तो जयपुर के जो राजा होते हैं वो बनते हैं। तो कौन बनेंगे? सवाई मानसिंह बनते हैं। कौन बनते हैं राज प्रमुख? सवाई मानसिंह। अब आप सोचोगे जो भूपाल सिंह थे, महाराणा जो थे मेवाड़ के, उनका क्या हुआ? वो महाराज प्रमुख बन जाते हैं वृहद राजस्थान में। महाराज प्रमुख इतनी जल्दी थोड़ी सबको मिला लेंगे और इनको कोई पोस्ट भी नहीं दोगे, ऐसे थोड़ी हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है? सवाई मानसिंह। चले, वृहद राजस्थान, जिस दिन हम राजस्थान दिवस मनाते हैं 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को, इसका उद्घाटन कौन करते हैं? गुजरात में बड़े भाई को क्या बोलते हैं? मोटा भाई, मतलब बड़ा भाई। और हमारा राजस्थान भी क्या हुआ है? बड़ा हुआ है, वृहद राजस्थान। तो उद्घाटन बड़े भाई के द्वारा ही करवाते हैं। तो कौन करते हैं? सरदार वल्लभ भाई पटेल करते हैं। ऐसे आप याद रख सकते हो इसको, ठीक है। महाराज प्रमुख मैंने बता दिया, मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी बनते हैं, राज प्रमुख सवाई मान सिंह, और राजधानी कौन सी बनती है? जयपुर हमारी राजधानी अब बन जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। हाँ, ग्रेटर राजस्थान की जो वृहद राजस्थान की है, इसकी राजधानी कौन सी बनी? बच्चा क्वेश्चन अभी करवाया पिछली स्लाइड में, गलत नहीं होना चाहिए किसी का। जोधपुर, जयपुर, बीकानेर या फिर जैसलमेर। वृहद राजस्थान में तो हमारे जयपुर जो है वो बनती है। कौन बनती है बच्चे? जयपुर बनती है इसकी राजधानी, ठीक है। ग्रेटर राजस्थान के, वृहद राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन बनते हैं? हीरालाल शास्त्री, शोभाराम कुमावत तो मत्स्य संघ के थे, तो ये तो नहीं होगा। भीम सिंह भी नहीं होगा, राजा मानसिंह, क्योंकि ये तो राज प्रमुख बनेंगे, ठीक है, ये प्रधानमंत्री का पद थोड़ी लेंगे, राज प्रमुख राजठाट वाला ही पद लेंगे। तो ऑप्शन में बचा क्या? हीरालाल शास्त्री। वृहद राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन बनते हैं बच्चों? हीरालाल शास्त्री जी बनते हैं, और मेरे ख्याल से सात मई को बनते हैं, ठीक है। ये हैं हमारे हीरालाल शास्त्री जी। क्लियर है? अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मस्त वाला लाइक चिपका दो, आना चाहिए ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर। मैं चाहती हूँ जब नए साल में एंटर करें, फाइव के हो चुके हो, वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स की हमें जरूरत है, तो वन थाउजेंड MRPN फैमिली का हिस्सा बनो, जल्दी से वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, ठीक है, बिंदास वाला। चलो ठीक है, राजस्थान जब बन गया था, जब एकीकरण कंप्लीट हो गया था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, तो उस दिन यहाँ के पहले गवर्नर कौन बनते हैं? राजस्थान का एकीकरण हो गया, ठीक है, तो हम क्या हो गए? निहाल हो गए, और सबसे पहले गुरुबानी का पाठ भी कर लेंगे, ठीक है। तो कौन बनते हैं राजस्थान के पहले गवर्नर? समझ गए होंगे, गुरुमुख निहाल सिंह जी। कौन बनते हैं बच्चों राजस्थान के पहले राज्यपाल? कौन बनते हैं? गुरुमुख निहाल सिंह जी बनते हैं, ये बनते हैं, ठीक है। चले अगला क्वेश्चन करते हैं। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन एकीकरण पूरा हुआ, और जिस दिन एकीकरण पूरा होता है राज प्रमुख का पद जो है बच्चे खत्म कर दिया जाता है, गवर्नर पद आ जाता है, मुख्यमंत्री पद आ जाता है, तो कौन सा पद खत्म कर दिया जाता है? राज प्रमुख पद खत्म कर दिया जाता है, ठीक है। आज मेरे रूम में थोड़ा सा कंजेशन हो रहा है तो ज्यादा नहीं बोला जा रहा है, ठीक है, सॉरी। उसके बाद है <coughs> Where was the head office of agent of governor general? Agent to governor general याद है ना, जनरल लॉरेंस था, ठीक है। राजस्थान के अंदर इसका जो है ऑफिस कहाँ पे होता था? राजस्थान के आज़ाद होने से पहले इसका ऑफिस कहाँ पे होता था? बच्चे ये अंग्रेज लोग आते थे, ठीक है, घूमने फिरने हिल स्टेशन पे ही जाएंगे, जैसे दार्जिलिंग, हिमाचल में शिमला वगैरह इन्होंने बनाए, कसौली वगैरह बनाए, तो राजस्थान में कहाँ है हिल स्टेशन मूवी घूमने वाला? माउंट आबू। तो कहाँ पे ऑफिस बनाएंगे? माउंट आबू ही बनाएंगे, ठाट बाट करते थे मस्त मजे वाले, ठीक है। तो कहाँ पे बना है? माउंट आबू में बना है, ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा माउंट आबू। अगर ऑप्शन में माउंट आबू ना दिया हो फिर सिरोही कर सकते हो, अगर दोनों दिए हैं तो क्लोज ऑप्शन क्या है? माउंट आबू, तो माउंट आबू ही अपना आंसर आएगा। उसके बाद है during the formation of Indian constitution, जब भारत का संविधान बन रहा था तो चार कैटेगरीज थे भारत के राज्यों की, ए श्रेणी, बी श्रेणी, सी और डी। तो अपना राजस्थान, MharoRajasthan कौन सी श्रेणी में रखा गया था बच्चे? बी श्रेणी के अंदर रखा गया था। कौन सी श्रेणी में रखा गया था?
बी श्रेणी के अंदर रखा गया था। अजमेर मेरवाड़ा चलता था यूटी की तरह, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्ट उसको एडमिनिस्टर करती थी, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश की तरह। तो ये सेंट्रली एडमिनिस्टर्ड टेरिटरी थी, तो ये कौन सी कैटेगरी में आता था अगर क्वेश्चन आ जाए, अजमेर मेरवाड़ा आता था बच्चों सी कैटेगरी के अंदर, ठीक है। अगर आप इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान, राजस्थान का एकीकरण एक घंटे में पूरा खत्म करना चाहते हैं सात के सात चरण, तो मेरी स्पेशल क्लास मैंने ली हुई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो वहां पे जाके आप ये टॉपिक पूरा डिटेल में भी बच्चों कवर कर सकते हो, सातों चरण की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है, वो डिटेल्स सारी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है राजस्थान में सबसे छोटा एरिया जो है ना शाहपुरा को माना जाता था क्षेत्रफल की दृष्टि से, सबसे बड़ा कौन सा होगा इन चारों में से, जयपुर, मेवाड़, जोधपुर या फिर पाली। तो बच्चों क्षेत्रफल की दृष्टि से पुराना जो हमारा राजस्थान है उसमें शाहपुरा सबसे छोटा है, तो सबसे बड़ा माना जाता है जोधपुर को। क्या होएगा, सबसे बड़ा जोधपुर होएगा, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है। उसके बाद है उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले राजस्थान की जितनी भी रियासतें थी सारी मान गई थी संविधान में सुधार होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स होने चाहिए, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होनी चाहिए, एक रियासत एक राज्य नहीं माना था। तो उसका नाम पूछा है, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर या फिर बीकानेर। तो जो बच्चों सबसे पश्चिमी वाला है ना वो नहीं माना था, वो सबसे दूर दूर रहता था बेचारा, रेगिस्तान मरुस्थल था वहां पे। तो इसका आंसर है जैसलमेर। ये मैं याद करवाने के लिए मान रही हूँ, बस बता रही हूँ आपको ताकि आपको चीजें याद रह जाएं। तो आंसर क्या है, जैसलमेर, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। यूनिफिकेशन ऑफ राजस्थान कब कंप्लीट हुआ, राजस्थान का एकीकरण कब कंप्लीट हुआ? इसी क्लास में कराया है बच्चा क्वेश्चन, लेकिन RAS में आया हुआ है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। कब कंप्लीट होता है? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कंप्लीट होता है, ठीक है। राजस्थान जब बना तो कितने नेटिव राज्य, कितने प्रिंसली स्टेट्स, मतलब कितने रियासत थी जिनको एकीकरण किया गया था? तो इसका सही आंसर है बच्चों कितने मूल राज्य थे जिनको एकीकृत कर, कर दिया गया था, तो टोटल आंसर आएगा इसमें सोलह, ठीक है, सोलह। उसके बाद है राजस्थान की पहली स्टेज जो थी, यानी कि मत्स्य संघ जब बना था, तो ये मत्स्य संघ नाम किसने दिया था? ये तो कर चुके हैं हम, तो आसान होना चाहिए। के एम मुंशी, ठीक है, P Satyanarayan Rao, Shankar Rao, N V Gadgil. Gadgil जो है उन्होंने तो उद्घाटन किया था गदगद, और नाम दिया था श्री के एम मुंशी जी ने। तो आंसर क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा, ठीक है, ये है हमारे गडगिल जी, ठीक है। उसके बाद है, ठीक है, कौन सी जो टेरिटरी है जो राजस्थान की ब्रिटिशर्स के डायरेक्ट कंट्रोल में थी, मतलब खुद हैंडल करते थे वो, क्योंकि ये छावनी भी थी ना यहाँ पे, ठीक है, अजमेर मेरवाड़ा, अजमेर नागौर, अजमेर मारवाड़, अजमेर सांबर। तो इसका सही आंसर है बच्चों अजमेर मेरवाड़ा, ठीक है। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लेना, अजमेर मेरवाड़ा, ठीक है। नसीराबाद छावनी शुरुआत हुई थी ना हमारी उसकी क्रांति की अठारह सौ सत्तावन की, ठीक है। राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूरा हुआ? ये तो सबको आता ही होगा, मैं उम्मीद कर रही हूँ। तो इसका आंसर क्या होगा? Answer number D, option number D, सात चरणों में कंप्लीट हुआ, ठीक है। मत्स्य संघ कब बना? तो मत्स्य संघ कब बनता है? चार डेट्स दी हुई हैं, इसमें से सबको पता है अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। पहला चरण की डेट क्या है बच्चों? अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को, ठीक है। राजस्थान संघ कब बनता है? इसके एक हफ्ते बाद पच्चीस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को, और उसके भी एक दो हफ्ते के बाद यानी कि तीस मार्च 1948 को कौन सी स्टेज आएगी? नहीं तीस मार्च नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, अठारह मार्च, पच्चीस मार्च और अप्रैल आएगा, ठीक है, अट्ठारह अप्रैल आएगा शायद से, ठीक है। उस दिन बनता है हमारा यूनाइटेड राजस्थान। बच्चों मुझे वो डेट याद नहीं आ रही है, ठीक है, अठारह मार्च, पच्चीस मार्च, अठारह अप्रैल ही है शायद से, ठीक है, देख लेना उसको एक बार, चलो कोई बात नहीं। मत्स्य संघ के राज्य प्रमुख कौन थे? धौलपुर के राजा, करौली के, भरतपुर के, अलवर के। अभी कराया है, इसी वीडियो में किया है। मत्स्य संघ के राज प्रमुख, ढोल नगाड़े बज रहे थे भाई, तो धौलपुर के राजा कौन थे बच्चों? राज प्रमुख कौन बने थे? धौलपुर के राजा बने थे, ठीक है, क्लियर है सबको। चलो उसके बाद है ग्रेटर राजस्थान के राज्य प्रमुख किसको बनाया गया था? वृहद राजस्थान के, ठीक है, राज प्रमुख कौन सी रियासत में थे? जयपुर, जोधपुर, उदयपुर या फिर कोटा। तो वृहद में जयपुर ऐड हुआ था, तो किसके बने थे? जयपुर के। और महाराज प्रमुख किसके बने थे? उदयपुर के भोपाल सिंह जी, ठीक है, ये करवा चुकी हूँ क्वेश्चन। उसके बाद है, ठीक है, आ, उदयपुर जब यूनाइटेड राजस्थान का पार्ट बन गया था, राजस्थान यूनियन में मिल गया था, तो उस टाइम पे प्रधानमंत्री कौन बने थे यूनाइटेड राजस्थान जब बना? गोकुललाल असावा जी, माणिक्यलाल वर्मा, गोकुल भाई भट्ट या फिर मोहनलाल सुखाड़िया। तो मैंने क्या बताया था, प्रधानमंत्री का पद पहले मत्स्य संघ में शोभा देती थी तो शोभा राम जी बने थे, और जब यूनाइटेड राजस्थान बनता है तो राजा महाराजा उदयपुर ऐड हो रहा है तो माणिक की तरह चमकेगा ये पद, तो माणिक्यलाल वर्मा जी। कौन बने हैं बच्चों? माणिक्यलाल वर्मा जी। तो प्रधानमंत्री के जितने भी पद आएंगे ना बच्चों, सब आपको मिलेंगे। शोभालाल कुमावत जी, ठीक है, यूनाइटेड के अंदर माणिक रत्नों के नाम आ गए। और वृहद राजस्थान के कौन बनते हैं? हीरालाल शास्त्री। तो आप ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है, प्रधानमंत्री के पद कभी राजाओं के नाम पे आपको नहीं मिलेंगे, इसमें रतन के नाम आपको ज्यादा मिलेंगे, ठीक है। तो आई होप आज का सेशन अच्छा लगा होगा। आज इतना ही करेंगे, इसको कंटिन्यू करेंगे, मंडे को कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। मेरी प्लस कम्युनिटी का पार्ट बन जाओ, मुझसे पढ़ना चाहते हो MRP10 बिंदास कोड लगाओ, RPSC के सारे कोर्सेज देख पाओगे, A to Z, REET, patwari, police, knowledge lecturer, ACF, सब एक सब्सक्रिप्शन में ऑल इन वन है, ठीक है। तो मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करने में हिचकिचाते थोड़ी है, MRPN से, ठीक है, तो करके दिखाओ मुझे। चलो तो अगली वीडियो में मिलती हूँ, सबको घनी घनी राम राम।